nagpur में फ्लाइंग क्लब की गौरवशाली परंपरा है और इस क्लब के पुनरुद्धार से विदर्भ के युवाओं को विमानन प्रशिक्षण का अवसर मिलेगा। पर्यटन और पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने नागरिक उड्डयन के क्षेत्र में वैश्विक स्तर पर पैदा हो रहे विभिन्न अवसरों का लाभ उठाने की अपील की है।
डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पास nagpur फ्लाइट क्लब के हैंगर में पायलट प्रशिक्षण शुरू हुआ। इस अवसर पर आदित्य ठाकरे ने मार्गदर्शन किया। साथ ही संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत भी मौजूद थे। राहत एवं पुनर्वास एवं अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री विजय वडेट्टीवार, सांसद कृपाल तुमाने, विधायक दुष्यंत चतुर्वेदी, विधायक आशीष जायसवाल, मंडलायुक्त एवं nagpur फ्लाइंग क्लब के अध्यक्ष प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी, कलेक्टर आर विमला, उपायुक्त राजस्व मिलिंद साल्वे आदि उपस्थित थे। nagpur फ्लाइंग क्लब को पुनर्जीवित किया गया है और प्रशिक्षण के लिए फिर से उपलब्ध है। आदित्य ठाकरे ने कहा कि मध्य भारत में सबसे गौरवशाली क्लबों में से एक यह क्लब भारतीय स्वतंत्रता के अमृत वर्ष में फिर से सक्रिय हो रहा है। उन्होंने कहा कि क्लब छात्रों के पंख मजबूत करेगा और जो युवा मैदान में उतरना चाहते हैं उनके लिए एक नया हॉल खोला गया है और युवा भी छलांग लगाने के लिए तैयार है। अपने अध्यक्षीय भाषण में संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि nagpur फ्लाइंग क्लब की स्थापना 1947 में हुई थी और इसने भारत और दुनिया को कई पायलट दिए हैं। इंटरमीडिएट फ्लाइट क्लब के बंद होने के कारण सरकार ने इसे अपने नियंत्रण में लाने और इसे फिर से शुरू करने की कोशिश की। इस क्लब की असल उड़ान आज से शुरू हो रही है। उन्होंने मांग की कि सरकार को 1 करोड़ रुपए का फंड मुहैया कराना चाहिए। मुख्य अतिथि के रूप में बोलते हुए राहत और पुनर्वास मंत्री विजय वडेट्टीवार ने कहा कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में युवाओं को विमानन प्रशिक्षण क्षेत्र में अवसर प्रदान करने के लिए महाज्योति ने हर साल 20 छात्रों को प्रशिक्षित करने का निर्णय लिया है और सवा दो करोड़ रुपए भी प्रदान किए हैं। उन्होंने कहा कि डीजीसीए चंद्रपुर में एक फ्लाइट क्लब शुरू करने की अनुमति भी मांग रहा है, जहां पेशेवर पायलट प्रशिक्षण भी शुरू होगा। शुरुआत में पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे ने पायलट ट्रेनिंग शुरू की, साथ ही यहां स्थापित आधारशिला का अनावरण भी किया। nagpur फ्लाइंग क्लब के अध्यक्ष एवं संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा का स्वागत करते हुए nagpur फ्लाइंग क्लब पायलट प्रशिक्षण के लिए तैयार है और क्लब के पास प्रशिक्षण के लिए 4 विमान हैं। क्लब ने अब तक देश को काफी पायलट दिए हैं। विमानन के क्षेत्र में करियर के अवसरों के साथ-साथ इस क्षेत्र में युवाओं की रुचि को देखते हुए पायलट प्रशिक्षण शुरू किया गया है। कई छात्रों ने प्रशिक्षण के लिए पंजीकरण कराया है क्योंकि क्लब में आवश्यक जनशक्ति उपलब्ध है। एमएडीसी ने नए हैंगर के निर्माण के लिए 5 एकड़ जमीन मुहैया कराई है, जिसमें एक बहु इंजन वाला विमान, 2 समुद्री विमान, एक हेलीकॉप्टर और एक सिमुलेटर भी शामिल है। उन्होंने कहा कि इसके लिए 20 करोड़ रुपए की मांग की गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.